दोस्तों, हाला कि पपीता खाने के कई फायदे हैं, लेकिन पपीते के कुछ दुश्परवाव और उनके उप्योग से संबंदित कुछ चेतावनिया भी है, जिनका ग्यान आपको होना चाहिए या विशेश रूप से हरे पपीते, पपीते के बीज, पपीते के पत्ते और पपेन एंजाइम के प्रियोग से संबंदित है, तो आईए पपीते के कुछ साइड इफेक्ट के बारे में जान लेते हैं, ताकि ना केवल हम पपीते के उन दुश्परवावों से बच सकें, अप इससे गर्भपात, समय से पहले लेबर पेन, शीशों में असामान जाता है, और यहां तक की बच्चा मरा हुआ भी पैदा हो सकता है, अत्हा गर्भवास्ता के दौरान सक्ती से पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए, इस्तनपान करा रही माताओं को भी पपीते का सेवन कारण हो सकती है, जिससे चिकित्सिय रूप से केरोटी नामिया कहा जाता है, यहां एक ऐसे इस्तिती है जिसमें आपकी आखों, तलवों और हतेलियों का रंग पीला हो जाता है, जैसे कि आप पीलिया से ग्रस्त हो, पपेन, पपीता में मौजूद एंजाइम, एक सक्तिसा आली एलर्जीन है, अतहा पपीता की अत्यदिक सेवन से नाक में कंजेशन, घरगराहाट, दमा जैसे विभिन, स्वैसन विकार आपके शेरीर को अपना शिकार बना सकते हैं, पपीते का अत्यदिक सेवन गूर्दे की पत्री का कारण बन सकता है, बहुत अधिक पपीता खा सामना करना पड़ सकता है, जो लोग रक्त पतला करने वाली दवाईयों का सेवन करते हैं, उन्हें भी पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए, पपीते का सेवन एक साल से कम उम्र वाले शिशुओं के लिए उप्योगत नहीं है, दस्त से पीडित होने पर पपीते का उप्यो पपीता प्रकृति का मनुश्य के लिए एक अद्बुत उपहार है हाला कि यदि इसका इस्तिमाल सही से नहीं किया जाए तो ये बताए गए दुश्परभाओं का मूल कारण भी बन सकता है